So good morning guys और current affairs के रिवीजन वाले वीडियो में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तेरहवां इंटरनेशनल अरब फिक्शन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया किसको? अब्देलोहाब अस्साउई को। अल्जीरिया के लेखक हैं ये। 2018 में प्रकाशित उनके उपन्यास the Spartan court के लिए उनको ये सम्मान मिला है। फिर है सामाजिक नवाचार यानी कि सोशल इनोवेशन के लिए एडिसन पुरस्कार जीता किसने? टाटा पावर ने। तो थॉमस अल्वा एडिसन की याद में दिया जाता है ये पुरस्कार। थोमा, Thomas Alva Edison electric bulb के आविष्कारक थे ये। फिर है केयर रेटिंग का एमडीसीओ के रूप में नियुक्त किया गया किसको? अजय महाजन को। केयर रेटिंग में केयर का मतलब होता है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। फिर है पेटीएम जनरल इंश्योरेंस लिमिटेड के एमडीसीओ बने कौन? विनीत अरोड़ा। पेटीएम की बात करेंगे तो स्थापना 2010 में हुई थी, नोएडा यूपी में इसका हेडक्वार्टर है और इसके फाउंडर हैं, संस्थापक हैं विजय शेखर शर्मा। फिर है भारत सरकार ने 20 लाख खुदरा दुकानों की श्रृंखला किस नाम से शुरू की? तो आंसर होगा आ, सुरक्षा स्टोर के नाम से। फिर है कौन सा देश डब्ल्यू एच ओ को प्रदान की जाने वाली धनराशि को रोक देगा, यानी कि जो फंड देता था अमेरिका आ, वो अब डब्ल्यू एच ओ को नहीं देगा, ऐसा उसने घोषणा की है। तो आंसर इसका अमेरिका होगा। और इसके अलावा जो चाइना जितना फंड देता है उसने कहा है कि अब हम 30 मिलियन डॉलर एक्स्ट्रा देंगे, ऐसा चाइना ने घोषणा की है। फिर है फेसबुक मैसेंजर पर हेल्थ अलर्ट नाम से कोविड 19 के लिए एक इंटरैक्टिव सेवा शुरू की किसने? डब्ल्यू एच ओ ने। तो जो यूजर्स होंगे वो कोविड 19 पर अपने प्रश्नों की सही जानकारी प्राप्त कर सकेंगे इसके थ्रू। डब्ल्यू एच ओ की बात कर लेंगे, इसकी जो स्थापना है वो 7 अप्रैल 1948 को हुई थी, इसलिए 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके हेड हैं तेद्रोस अधानोम। फिर एक क्रिक किंगडम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो आंसर होगा रोहित शर्मा को। क्रिक किंगडम दुबई की एक क्रिकेट एकेडमी है ये। फिर यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित कर दिया गया। अभी कहाँ पे होना था ये? चाइना में होना था। यूनेस्को मतलब होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Director general Audrey Azoulay हैं, हेडक्वार्टर इसका फ्रांस पेरिस में है। फिर कोविड 19 के इलाज के लिए 5 लाख का अतिरिक्त बीमा कवर देने वाली पहली भारतीय जीवन बीमा कंपनी कौन सी बन गई है? तो Tata A I A life insurance, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एम डी सी ओ हैं ऋषि श्रीवास्तव। बढ़ते हैं आगे। फिर है व्हाइट हाउस के कोरोना वायरस सलाहकार परिषद में नियुक्त किया गया किसको? रो खन्ना को। इसके अलावा एक सीमा वर्मा है, उनका नाम भी आप याद रखना क्योंकि अमेरिका की कोरोना वायरस टास्क फोर्स में शामिल किया गया था इनको। फिर है डिजिटल कामकाज को लेकर सबसे अनुकूल देश कौन सा रहा? तो आंसर होगा भारत। सेकंड पे ब्रिटेन और थर्ड पे अमेरिका था। इसका मतलब ये हो गया कि ज्यादातर भारतीय कर्मचारी डिजिटल क्षेत्र में नई टेक्नोलॉजी को सीखने के लिए उत्साहित हैं, तैयार हैं। इसके अलावा भी एशिया का नंबर 1 स्पोर्ट्स टेक देश भी बना था भारत। फिर है बीएसएनएल ने किस बैंक के साथ मिलकर पेमेंट प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो आंसर होगा एसबीआई के साथ मिलकर के। और इस पेमेंट प्लेटफॉर्म का नाम रखा था भारत इंस्टा पे।
बीएसएनएल के जो सीएमडी हैं वो पीके पुरवार हैं और अभी इनका नाम भी न्यूज़ में था क्योंकि एमटीएनएल के ये सीएमडी बन गए हैं, मतलब एडिशनल चार्जेस इनको दे दिया गया था। फिर है सर्वे ऑफ इंडिया ने कोविड नाइन्टीन संबंधित जानकारी एकत्र करने के लिए कौन सा ऐप डेवलप किया था? तो आंसर होगा सहयोग। तो कोविड नाइन्टीन से संबंधित जानकारी एकत्र यानी कि कलेक्ट करने में मदद करेगा ये Sahyog application. Survey of India का हेडक्वार्टर है आपका उत्तराखंड के देहरादून में। फिर है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत एक रिकॉर्ड बनाया किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश सरकार ने। यहाँ पे तीन करोड़ से ज्यादा लोगों को लगभग डेढ़ लाख टन निःशुल्क राशन बांटा गया था। फिर है विश्व विरासत दिवस, वर्ल्ड हेरिटेज डे 18 अप्रैल को मनाते हैं और इसकी थीम थी shared culture, shared heritage and shared responsibility. फिर एक कम लागत वाली कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट जिसका नाम था चित्रा जीन लैम्प एन, इसको डेवलप किया था किसने? केरल ने। ये किट काफी सस्ती है और तेजी से सटीक तरीके से वायरस का पता लगाती है। फिर है जो हमारे कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने किस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था अभी? तो आंसर होगा किसान रथ ऐप, ताकि किसानों का जो खाद्य पदार्थ हैं, जो फल सब्जी है, वो खराब ना हो खेतों में और उसे खेतों से ले जा करके गोदामों में या मंडियों में पहुंचाया जाए। फिर है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने एसएस कोरोना मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया? तो आंसर होगा दिल्ली। तो इस एप्लीकेशन से घर घर जाकर जो डेटा कलेक्ट होगा उसे तत्काल यानी कि रियल टाइम में सर्वर पर अपलोड करके तुरंत एनालिसिस किया जा सकेगा। फिर है डीआरडीओ ने अपनी परीक्षण सुविधा ग्वालियर से कहाँ पे शिफ्ट कर दी थी? तो आंसर होगा दिल्ली में, ताकि कोरोना महामारी के उपचार में जो लोग, जो डॉक्टर लगे हुए हैं और जो अन्य स्वास्थ्यकर्मी लगे हुए हैं उनको समय पे और तेजी से PPE kit, personal protection kit available हो सके। बढ़ते आगे तो स्टैटिक क्वेश्चंस पे बात करेंगे। तो पहला प्रश्न है, आपको बताना है टोटल महारत्न कंपनियां कितनी है। तो याद रखना अभी हो गई है टेन, पहले एट थी, अभी इसमें दो जुड़ गई थी, आपको याद होगा एचपीसीएल और पीजीसीआईएल। तो अब टोटल कितनी हो गई है? दस हो गई है। फिर है यूरोपियन यूनियन के सदस्य देश कितने हैं? तो सत्ताईस हैं। ये मैं आपसे क्यों पूछ रहा हूं, क्योंकि अभी ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया है, तो अब कितने हो गए हैं? सत्ताईस हो गए हैं। मालदीव की कैपिटल बताओ, मालदीव की कैपिटल माले है। अभी आपको याद होगा कॉमनवेल्थ को फिर से ज्वाइन कर लिया था, तो अब टोटल कॉमनवेल्थ कंट्रीज कितनी हो गई है? फिफ्टी फोर हो गई हैं। एक्चुअली ये पहले भी था मेंबर, लेकिन दो हज़ार सोलह में इसने सदस्यता छोड़ दी थी और अभी फिर से ज्वाइन हो गया ये। फिर है नागोबा जतारा उत्सव, ये मनाया जाता है कहाँ पे? ये तेलंगाना में मनाया जाता है। तेलंगाना का एक जनजातीय त्योहार है ये, और किन समुदायों के द्वारा? तो गोंड समुदाय के द्वारा ये मनाया जाता है। फिर है बतुकम्मा त्योहार, ये कहाँ मनाया जाता है? ये भी तेलंगाना में ही मनाया जाता है। फूलों का त्योहार होता है ये बेसिकली। फिर है मीराबाई चानू, ये कौन है? ये वेट लिफ्टर है, मतलब इनका संबंध वेट लिफ्टिंग से है, और ये है कहाँ से? तो ये मणिपुर से है। फिर है नाटो, नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ब्रुसेल बेल्जियम में है। और अभी कुछ current affairs आपको जोड़ के बताऊं यहाँ पे, तो नाटो का सदस्य बनने के लिए जो उत्तरी मैसेडोनिया है उसने उत्तरी अटलांटिक संधि को मंजूरी दे दी थी।
फिर आपसे पूछा जा रहा है नॉर्थ मैसेडोनिया यानी कि उत्तरी मैसेडोनिया की कैपिटल बताओ। इसकी कैपिटल है स्कॉपजे, स्कॉपजे इसकी कैपिटल है, करेंसी है मैसेडोनियन दिनार। फिर है लेबनान की कैपिटल बताओ। लेबनान की कैपिटल बैरूट है, प्रधानमंत्री हैं हसन दियाब, ये इसी साल नए बने थे। और एक और current affairs का आपको यहाँ से क्वेश्चन बताऊं तो जीना अकर का नाम याद रखना, क्योंकि लेबनान के साथ साथ पूरे अरब क्षेत्र की पहली महिला रक्षा मंत्री बनी थी वो जीना अकर। फिर रशिया के नए प्रधानमंत्री तो आप जानते ही हो मिखाइल मिशुस्तीन बन गए हैं। और हाँ गाइज, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक शेयर नहीं किया है, इसे लाइक शेयर करना भूल गए हैं तो प्लीज इसे एक लाइक जरूर दीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। और अगर आप इसे शेयर करके सपोर्ट कर सकते हैं तो अपने किसी एक मित्र के साथ, या अगर आपका कोई स्टडी ग्रुप है तो वहां पे इसे शेयर जरूर कर देना। और अगर CRACK EXAM एप्लीकेशंस पे आप क्विज वगैरह सॉल्व करते हैं तो मेरी एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर वहां पे कोई एडवर्टीजमेंट आपको दिखता है तो प्लीज उस पर एक बार क्लिक जरूर कर दिया करें। मुश्किल से एक आध सेकंड आपका खर्च होगा, लेकिन उसे एप्लीकेशन को और बेहतर बनाने में मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा, तो मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट जरूर करना। बढ़ते हैं आगे। तो अब इंपॉर्टेंट डेज की बात करेंगे तो हमारा पहला प्रश्न है वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, ये हमने मनाया दो अप्रैल को। फिर अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस, ये हमने मनाया चार अप्रैल को, इसे अंग्रेजी में ही इंटरनेशनल माइंस अवेयरनेस डे कहते हैं। फिर राष्ट्रीय समुद्री दिवस, नेशनल मैरीटाइम डे, ये पांच अप्रैल को हमने मनाया है और इसकी थीम क्या थी? Sustainable shipping for a sustainable planet, यानी कि स्थायी ग्रह के लिए सतत शिपिंग। अब याद रखना ये नेशनल मैरीटाइम डे है, एक वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी होता है, सितंबर के लास्ट थर्सडे को मनाते हैं वो हम। फिर अंतरराष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्साइंस, ये हमने पहली बार मनाया अभी पांच अप्रैल को ही। फिर international sports day, international sports day हमने छह अप्रैल को मनाया है। और नेशनल स्पोर्ट्स डे हम कब मनाते हैं? तो 29 अगस्त को मनाते हैं, इसी महीने हम मनाएंगे अभी देखना आगे। जो महान हॉकी प्लेयर थे ना हमारे मेजर ध्यानचंद जी, उनके जयंती को मनाते हैं। फिर है world health day, world health day हम मनाते हैं सात अप्रैल को। और इस बार की थीम क्या थी? सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स। फिर है विश्व होम्योपैथी दिवस, ये हमने दस अप्रैल को मनाया है, जिसकी थीम क्या थी? Enhancing the scope of homeopathy in public health. फिर राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस, नेशनल सेफ मदरहुड डे, ग्यारह अप्रैल को मनाया। फिर अंतरराष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष दिवस यानी कि international day of human space, ये बारह अप्रैल को मनाया था हमने। और अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति भी थे यूरी गागरिन, यूएसएसआर से थे। फिर है पहला विश्व चगास दिवस, वर्ल्ड चगास डिजीज डे, ये हमने अभी चौदह अप्रैल को मनाया है। तो गाइज ये था आज का हमारा current affairs का रिवीजन वाला वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर करना मत भूलना। कम से कम एक स्टडी ग्रुप में आप इसे शेयर जरूर करा करें। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।